हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम हबीब है। आप देख रहे हैं टेक्नो hab यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो में हम सीखेंगे N V D A screen reader को ऑटोमेटिकली ऑन होने के लिए कैसे सेट किया जाता है। यानी N V D A screen reader automatically on होगा जब भी आपका computer ऑन होगा।
Desktop.
तो चलिए रोज़ की तरह आज भी कुछ नया सीखते हैं। हमें इंसर्ट की और एन की को एट ए टाइम प्रेस करना होगा। ऐसा प्रेस करने से N V D A menu open हो जाएगा।
There is no text on the clipboard. N V D A menu.
तो यहाँ पर मैं इंसर्ट की और एन की को प्रेस कर चुका हूँ। मेनू ओपन हो चुका है। इस मेनू में हमें एक बार डाउन एरो प्रेस करना होगा, Preferences sub menu मिल जाएगा और राइट एरो प्रेस करना होगा।
Preferences submenu P. General settings, G.
Right arrow press करने पर एक सब मेन्यू ओपन हो जाएगा। उस सब मेन्यू में आपको यहाँ पर General settings भी मिल जाएंगे, उस पर क्लिक कर दीजिए।
Since general setting. General settings dialog.
जब तक automatically start N V D A कहकर ये ऑप्शन नहीं मिलता है आपको, तब तक टैब की को प्रेस कीजिए।
Automatically start N V D A after I log on to Win. Save, show, place, logging, automatically start N V D A after I log on to Windows checkbox not checked.
ये वाला option automatically start N V D A का, इस पर हमें स्पेस बार प्रेस करना होगा तो ये चेक्ड हो जाएगा।
Space, checked.
मैं एक बार फिर से ऑप्शन आपको सुना दूंगा।
Use N V, automatically start N V D A after I log on to Windows checkbox checked Alt plus A.
Automatically start N V D A, इस पर चेक बॉक्स पर चेक कर दीजिए,
Use N use automatic OK button.
Okay पर क्लिक कर दीजिए या एंटर प्रेस कर दीजिए।
Taskbar.
अगर आपके कंप्यूटर में Automatically screen reader on हो रहा है तो उस ऑप्शन पर आप जाके अनचेक कर देंगे तो आपके स्क्रीन रीडर में सॉरी आपके कंप्यूटर में स्क्रीन रीडर ऑटोमेटिकली ऑन नहीं होगा।
Desktop.
होप करता हूँ आप सबको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा और हेल्पफुल रहा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। किसी और वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए गुड बाय।